बश्कार दोस्तों आज हम लोग देखेंगे आईसोमेट्रिक एसकेल के बारे में अब आईसोमेट्रिक एसकेल क्या होता है इसको आज हम लोग डिटेल्स में डिसकसन करेंगे तो सबसे पहले आईए यहाँ पे एक क्यूब रखा हुआ है और क्यूब आईसोमेट्रिक वाला ये तीनो एज जो है आपको horizontal से equal inclined होगा तो cube जो होगा वो आपका isometric projection दे देगा तो isometric projection के लिए condition क्या है कि ये तीनो equally inclined होगा किस से horizontal से जब ये तीनो एज equally inclined होगा horizontal से उस situation में ये जो axis होगा यहाँ पे isometric axis जो हमने कल पढ़ा था पिछले एक्षर में ये isometric axis एक दूसरे से 120 डिगरी बनाएगा angle अब देखिए यहाँ पे age की बात करते हैं तो यहाँ पे जो ये age है ये वाला age है ये क्या है इसका कुछ ना कुछ लेंद होगा पहले ये vertical था जब उसको पीछे से उठाया है यानि कि एक corner पे खरा किये तो उस situation में क्या हुआ कि inclined हो गया inclined होने के बाद अब क्या होगा कि जब इसका आप front view draw करेंगे तो ये length जो actual length से छोटा रहा है ये length हमें दिखेगा जैसे मान लिजिए आप दिवाल के सामने खरे हैं और बीच में एक pen ले लिए और pen को क्या किये आप कि दिवाल के parallel लखे और फिर आप उसको देखे या सिधे perpendicular दिवाल के light पास करवा है pen के उपर से तो जितना pen का size होगा उतना ही dimension का आपका दिवाल पे figure बन जाएगा लेकिन अब उसी pen को inclined कीजी और फिर उसको देखिए या फिर light पास करवाईए तो उस situation में आपको क्या होगा कि वो जो pen है आपका उसका length actual length से छोटा दिखेगा उसी के parallel हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि यह line क्या है actual में inclined है तो यह जब inclined line है तो inclined line को जब हम लोग perpendicular देखेंगे तो यह line का length क्या दिखेगा छोटा दिखेगा इसको हम लोग देखेंगे कितना छोटा दिखेगा isometric length है अगर होगा तब उसको हम लोग derive करेंगे अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और यह तीनों आपका axis होगा axis जो होगा वो क्या होगा equally inclined होगा अब इसको हम लोग line diagram से देखते हैं तो यह अपना line diagram है line diagram जब ही भी isometric projection का draw करेंगे तो यह isometric projection यह equally inclined होगा यानि कि यह 30 degree होगा यह भी 30 degree होगा लेकिन अब यह जो तीनों axis है यह तीनों axis आपका 120 degree 120 degree और 120 degree बनाएगा अब यहाँ दिहान से देखेंगे अगर यह 120 degree है तो यह भी आपका 120 degree होगा अब यह जो angle होगा यह कितना का होगा तो यह 120 120 यह निकि 240 हो जाएगा 360 में से 240 ढगाट आएगे तो कितना हो जाएगा 120 और 120 को dosage of divide करेंगे तो यह भी 60 हो जाएगा और यह भी आपका 60 हो जाएगा तो यह दोनों angle 60 होगा अब मालो कि इस point को हम half कर दिये यहां से एक parallel line horizontal के parallel draw कर दिये यह निकि इस angle को simple कह सकते हम half कर दिये तो यह उपर वाला angle कितना बचेगा तो यह उपर वाला angle जो बचेगा यह आपका 30 degree angle होगा और यह नीचे वाला भी 30 degree स्ववाबिक है 60 है तो 30 30 हो जाएगा अब यह 30 है यहां पे आपको हम दिखा दिये कि PR जो line है वो यहनि कि P angle को PS divide कर दिया और जब जो ही divide किया equal part में division किये तो उपर वाला angle 30 degree होगा अब यहां गौर से देखिए cube के उपर यह cube exact अगर कोई पूछे कि actual में cube के दो age के बीच का angle क्या होता है तो आपको पता है कि actual में यह 90 degree है actual में यह 90 degree है लेखिन जब ही isometric projection हम drop किये यहनि कि पीछे से cube को tilt किये और फिर हम drawing किये तो क्या हुआ बताए थे length जो है वो change हो जाता है और change होने के कारण angle change होगी है actual में वही angle है अब यह actual में वही angle है लेकिन यहाँ पे isometric scale में angle जो है वो change हो गया that means यह angle अभी जो दिख रहा है यह कितना है पूरा 60 degree लेकिन actual में क्या था तो actual में जो हम था वो 90 degree है तो अब यह 30 degree है तिधर हम कितना move कराएं तो यानि कि ओपर 45 degree और इधर भी 45 degree अगर पे line हम draw कर देंगे तो इसका actual age हमें दिखने लगेगा तो actual age दिखाने के लिए हम दो क्या कर रहे हैं कि इधर भी 45 degree पे यानि कि 15 degree आगे जाके एक line draw कर देंगे और नीचे भी 15 degree तो यह दोनों एक तुसरे के 90 degree पे आ जाएगा परपेंडिकुलर पे आ जाएगा अब यहां से हम इसको देखेंगे अब एक line हम यहां पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिए अब ड्रॉ करने के बाद आप देख सकते हो कि जो PR है यह PR वाला line यहां से जो यह PR आपको दिख रहा होगा यह PR वाला line आपका isometric length था यानि कि जो isometric view में draw कि यह वाला length था लेकिन actual में PQ वाला length है न actual length आपको जब हम दो find out करेंगे यह PQ होगा यह कैसे हुआ तो isometric वाला यह था लेकिन यह तो 30 पे था लेकिन actual में यह क्या था 45 पे था इधर और 45 पे इधर तो यह 45 45 पे जो हमने draw किया यानि कि age को 90 पे लिए तो आगे वो जो vertical line है उसको cut किया Q पे तो यह जो PQ line होगा यही PQ line आपको यह exact line या true length कह सकते है या actual length कह सकते है यह दे देगा अब यह जो diagram आपको दिखा इसी को में रूप से समझना होता है कि यह PQ actual length हो गया और PR isometric length हो गया बस यह दोनों अगर आपको समझ में आ गया तो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे तो य यह PQ कैसे आया that means इसको 90 degree पे actual दोनों था है वो 90 degree पे था तो यहाँ पे दोनों red line को हम 90 degree पे जो ही किये यानि कि 30 पे था तो 15 degree उपर लेगे कर और यहाँ पे भी 45 पे दूसरा line डॉप किये तो exact age का यह size हो गया जो 90 degree पे था अब यह PQ जो हमारा होगा वो true length हो जाएगा PR जो होगा वो isometric length हो जाएगा यहाँ तक आपको समझ में आ गया अब चलिए आगे बढ़ते हैं scale के chapter में हम लोग बहुत सारे types of scale को देखे थे उसमें हमने main रूप से जो discuss किया था उसके अलावा तीन scale और discuss किया था में रूप से वो था enlarge scale, reduce scale और full scale, enlarge scale का मतलब क्या कि कोई भी object बहुत बड़ा है उसका हमें drawing sheet पे draw करना है drawing को तो उसको हम लोग क्या करते थे dimension को, sorry, उसको dimension को reduce करके हम जब draw करते थे तो उसको हम लोग reduce scale बोलते थे लेकिन जब हमारे पास कोई छोटा object था, जैसे घरी का कोई part बहुत चोटा होगा अंदर में जो भी part होगा तो वो part बहुत छोटा होने के कारण क्या करते थे? उसको हम लोग enlarge करके draw करते थे तो उसको हम लोग enlarge scale बोलते हैं और full scale में कोई भी object जैसे माल लीजे आपके mobile का side यो गया वो mobile का जो भी dimension होगा अगर उसको हम लोग drawing करना होगा तो situation हम लोग full यानि exact dimension लेके drawing कर सकते हैं तो इसको हम लोग full scale बोलते थे इसमें एक term define किये थे RF representative fraction या representative factor उसमें क्या था कि enlarge scale में 1 से बढ़ा था RF का value और reduce scale में 1 से छोटा था और full scale में 1 के बढ़ाबर था अब ये representative fraction क्या होता था याद किजिए representative fraction जो होता है length in drawing upon actual length होता है तो इस दोनों के रेक्षियों को यानि कि actual में क्या length है और आपने drawing sheet पे क्या draw किये तो drawing sheet का जो length होगा और actual में जो length होगा उस दोनों के रेक्षियों को हम लोग representative fraction बोलते थे तो अब यहाँ पे आईए इस drawing में हम लोग समझते है कि length in drawing क्या आया तो length in drawing क्या है ये PR है यही ना आपका length in drawing है तो इसको हम लोग isometric length बोलते थे और यह आपका true length है या actual length है तो इसको true length बोल सकते है या actual length बोल सकते है तो PR isometric length है यानि कि drawing sheet per length है और आपका PQ जो है वो आपका actual length या true length है तो यहाँ पे अगर हम इसका representative fraction निकालना चाहे तो यह क्या होगा यह representative fraction हो जाएगा isometric length upon true length या actual length यह true length, actual length same ही होता है तो यहाँ पे जो true length होगा वो आपका क्या होगा PQ और isometric length जो होगा वो क्या होगा PR होगा यहाँ diagram से आप लोग देख सकते हो तो इसी दोनों के ratio को हम लोग representative fraction बोलते हैं तो यह आपको scale chapter में हमने पढ़ाया था अब यहाँ पे देखें कि यही जो representative fraction आया यही representative fraction scale को denote करता है जैसे वहाँ पे enlarged scale को denote करता था reduced scale को denote करता था और full scale को denote करता था यहाँ पे इसी representative fraction को हम लोग isometric scale से represent करें के that means यह जो representative fraction है यह अपना isometric scale कहलाएगा that means isometric scale क्या होता है तो isometric length upon actual length या isometric length upon true length इस दोनों के ratio को हम लोग isometric scale बोलते हैं समझ मैं आगया तो ये isometric scale आपको जब भी define करना होगा it is the ratio between isometric length to actual length या true length कह सकते हैं अब आईए यहाँ पे आप diagram को देखिए अब यहाँ पे हम main focus करते हैं triangle PQS and PRS पे तो बस इतना portion हम काटके अलग से diagram बनाते हैं और फिर आगे हम लोग देखिएंगे अब देखिए ये diagram आपका हो गया तो वो वाला part का diagram यहाँ पे draw किए अब यहाँ पे कोई भी एक triangle consider केजिए तो एक triangle कोई भी हम consider कर लेते हैं या PQS या PRS तो हम कोई एक triangle consider करते हैं यह triangle PRS में अब PRS में कोई भी triangle यहाँ पे आपका PRS दिख रहा है यह P है यह R है और यह S है और यह angle बना रहा है 30 degree अब जब भी 30 degree बना रहा होगा तो यह PR है और इसका यह वाला base है तो यहाँ से जिससे angle सटा होता है वो cos theta होता है C4 सटा हुआ, C4 cos theta यानि कि यह cos theta हो जाएगा किसका PR का cos theta हो जाएगा यानि कि PR का component होगा cos theta यह हो जाएगा और जो दू हो रोगा वो sin theta हो जाता है तो यहाँ पे भी हम लोग PS देखेंगे PS का value अगर हमें find out करना होगा तो क्या हो जाएगा PR cos theta अब इसी परकार दूसरे ट्रंगवा में हम लोग देखेंगे कि इन ट्रेंगल PQ यहीं भरावाला ट्रेंगल PQS के में है तो PQS में भी PS common है इसलिए हम PS का value निकालेंगे यह भी 60 हुआ है किससे एंगल जो है 45 डिगरी PS से 60 हुआ है इसलिए cos theta हो जाएगा तो PQ cos theta यानि कि cos 45 डिगरी हो जाएगा उसमें 30 डिगरी हो जाएगा अब यहाँ पे PS common था इसलिए PS का value निकालें अब equation 1 और equation 2 में हम क्या करते हैं अब जब दोनों को बराबर करेंगे तो यहाँ पे PR cos 30 डिगरी इक्वल टू PQ cos 45 डिगरी आ जाएगा अब इस दोनों का जब ratio निकालेंगे cos 45 और cos 30 का value पुट करेंगे तो यह value आ जाएगा root 2 upon root 3 और इसका exact यह आपका root 2 upon root 3 जो value होगा यह exact value होगा किसका यह PQ upon PR का और 0.815 इसको जब रहनों divide करेंगे तो यह कहीं कहीं objective में आपको देखेगा इसलिए हम इसको लिग दिये हैं या कहीं कहीं आपको 0.82 भी देख सकता है उसके बाद यह जो PR upon PQ क्या है तो यही PR जो है आपको देख सकते हो यहाँ पे यही PR जो है आईसोमेट्रिक स्केल है यह जो PR है यहाँ पे यह क्या है आईसोमेट्रिक लेंथ है यहाँ पे डाइग्राम से देखे PR क्या है आईसोमेट्रिक लेंथ है और actual length क्या है PQ actual length PQ हो जाएगा अब actual length PQ है, तो यहाँ पे PR upon PQ, यही तो isometric scale था, तो isometric scale यह हो जाएगा, और इसका exact value पुछेगा, तो हम root 2 by root 3 बोलेंगे, लेकिन point में decimal में यह सारा value, exact value root यही है, otherwise यह भी इसका value होता है, isometric scale का यह भी value होता है, और एक यह भी value होता है, इतना value हम लोग इसलिए बता रहे कि 9 by 11, यह जो ratio होता है, isometric scale का वो क्या होता है, 11 by 9 दिया होगा, 9 by 11 दिया होगा, यह सब value में से कोई देगा होगा, तो बस जो value यहाँ पे आपको दिख रहा है, बस उसी value को हम लोग टिक करेंगे, तो यह आपका isometric scale आ जाएगा, अब कोई पुछेगा, कि आप isometric scale का length बत करते हैं, तो 0.82 में 2 length से multiply कर दो, that means isometric scale मान लेते हैं, actual length 10 cm है, तो actual length 10 cm हम मान लिए है, तो actual length 10 cm है, तो isometric length क्या होगा, तो 0.82 से multiply कर देंगे, तो isometric length हो जाएगा 8.2, तो यह 8.2 जो होगा, आपका isometric length हो जाएगा, यह कहां से आया, तो isometric scale हमें पता था, कि 0.82 होता है, और isometric scale जो होता है, isometric length upon true length होता है, तो यह true length निकालना होगा, sorry, isometric length निकालना होगा, तो true length में 0.82 से multiply कर देंगे, तो आपका reduce value आएगा, यानि कि जो length आएगा, ओ length जो होगा, आपका isometric length हो जाएगा, तो आप देख सकते हैं, 10 जो है, वो true length है, यानि कि PQ को गवर हम 10 मानें, तो PR क्या होगा, उससे छोटा होगा, तो उससे छोटा कितना होगा, तो 0.82 चोटा होगा, तो यानि कि वो जो value होगा, अगर 10 है, तो 8.2 हो जाएगा, इसका isometric length, अब आजिए समझते हैं, इसी SQL को मान लो कि जब हमें draw करना होगा, अब उसका true length देया हुआ है, और isometric length हमें find out करना होगा, तो अब कहां calculation करना होगा, लेकिन हम लोग तो drawing पढ़ रहे हैं, ग्राफिक्स पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे आपको drawing के method से, ग्राफिक्स method से हम लोग कैसे निकालेंगे, तो draw करके बीना calculation के मदद से हम लोग कैसे तो अब देखें, इसी diagram को हम दोबारा यहाँ पे draw किये, यहाँ पे 30 degree और 30 degree पे यह क्या है, PR, PR क्या है, isometric length, इसलिए हम लोग यहाँ पे isometric length दिखा हैं, उसके बाद क्या है, 45 degree पे यह आपका true length या actual length क्या सकते हैं, यह true length या actual length है, अब यह जो true length आपको दिख रहा है, य आप कोई भी dimension मालो, जो book में दिया होगा, कि 100 mm का कोई line है, तो 100 mm line यही true length होगा, अब इस पे माल लेते हैं, कि हम 100 mm कोई line लेते हैं, point लगा लिए, अब 100 mm का कोई line होगा, तो उसको हम क्या किये, यहाँ पे 100 mm कट कर लिए, अब 100 mm का isometric length हमें निकालना है, तो 100 mm का isometric length आप को निकालना होगा, तो इस situation में आप देखिए, जब isometric scale हमें find out करना होता था, तो यहाँ से क्या करते थे, q से directly perpendicular draw करते थे line को, यहाँ q से directly perpendicular line को हम draw किये, तो यह r point पे cut किया, तो हम क्या किये, जो यह ps है, इसके perpendicular line हम draw किये, तो ps के perpendicular line draw करेंगे, that means यह 100 वाले point से, यह isometric length को cut करेंगा, यही आपका isometric length हो जाएगा, और इसको measure कर लो, compass से, और वहाँ पे cut करतो diagram में, तो आपका isometric length मिल जाएगा, तो यहाँ पे ध्यान रखना है, कि ps के perpendicular line draw करना है, true length से, तो आपका जो बीच में isometric length है, उसको जहाँ पे cut करेंगा, वो 100 का isometric length हो जाएगा, अ 100 mm था, अब यहाँ से हम perpendicular draw किये, नीचे, base वाले line पे, horizontal line पे, तो यहाँ पे, जो अहाँ cut किया है, isometric length पे, तो यहाँ जो यह cutting portion है, तो यह जो length होगा, यहाँ से, यह distance, यह distance आपका isometric length होगा, और इसको हम लोग लिखने का तरीका होता है, 100 ISO करके लिखते हैं, isometric length को कैसे 100 mm थो यह actual में है नहीं, तो actual में हमारा कितना होगा, तो 82 mm होगा, तो यहाँ पे 100 ISO लिख देंगे, तो समझ में आ जाएगा examinal को, यह 82 mm हो गया, तो 100 ISO भी लिख सकते हैं, यह calculation से भी आप लोग find कर सकते हैं, लेकिन जब भी हम लोग isometric projection draw करेंगे, उस situation में आपको हमेशा scale draw करना पड़ेगा, और उसके बाद इस scale का length लेके आप isometric projection draw कर होगे, तो इसलिए हम लोग यह सीख रहे हैं, अब इसमें दूसरे type से हम लोग यह drawing draw कर सकते हैं, और दिखा सकते हैं, जैसे अभी मान लेजिए, अभी जो हम use किये हैं, यह जो triangle की बात कर रहे हैं, P, Q, R, बस इतना दूर में ही हमारा काम खतम होगे, तो इससे तो कोई हमें मतलब ही नहीं है, यह से कोई मतलब नहीं है, यह इस diagram में था, इसलिए हम लोग ले लिए, अब इसमें दूसरा scale हमें तो बस isometric length और true length से मतलब है, तो isometric length और true length के बीच का angle कितना होगा, यह 15 degree होगा, तो यह यह 15 degree आपको दिख रहा है, तो यह 15 degree है, अब यह 15 degree है, सभाविक है यह angle कितना होगा, तो यहाँ पे आप इस diagram में देख सकते हैं, यह 45 है, यह 90 है, तो सभाविक है यह वाला angle कितना होगा, 45 degree, तो यह वाला जो angle होगा यह 45 degree होगा, है नो, तो यह angle 45 degree होगा, that means true length से जो inclination बना रहा है, isometric length को cut करने के लिए, वो 45 degree है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले, एक दूसरी type का scale हम draw करने की कोसिस करते हैं, जो easy होगा, और इतना जयता line draw करने की जरुवत नहोगा, तो सबसे पहले हम क्या किया true length draw किये, और true length और isometric length draw किये, तो यहाँ पे यह पलट दिए बस diagram को, यह true वाला length यहाँ पे draw कर दिए, और 15 degree angle पे हमने क्या किया, यह isometric length draw कर दिया, अब आपको पता है कि यहाँ से true length से, यह 45 degree पे move करेगा, यह जब 45 degree पे यहाँ से move करेगा, तो यह जो cutting section होगा, यह isometric length हो जाएगा, किसका, यह true length का, तो यहाँ पे फिर हम क्या करते हैं, true length पे 100 mm का length कट करते हैं, अब इसको isometric length find out करना है, तो इसका isometric find out करने के लिए हम लोग क्या कि 45 degree पे एक line को move कराएं, यहाँ कि यह true length से 45 degree पे ही move कराएं, अब यह 45 पे जब move कराए है अब तो यह 45 पे हम भी यहाँ पे भी move कराएंगे तो यहाँ पे 45 पे move कराएंगे तो जहाँ पे isometric line को cut करेगा तो इस point पे यह cut कर रहा है तो यही length हो जाएगा यह 100 आईसोमेट्रिक लेंट हो जाएगा यानि कि 82 mm हो जाएगा तो इसको 100 ISO करके हम लोग denote कर सकते हैं तो यह आपका all about हो गया isometric scale के बारे में Thank you